मखाना, foxnut, prickly water lily या gorgon nut नाम से भी जाना जाता है मखाना की health benefits के कारण ये बहुती healthy snacks माना जाता है मखाना पॉपकॉन जैसा हलका होता है लेकिन मखाना के nutrition values पॉपकॉन से ज्यादा होते है जैसे लोगों को मखाना की nutrition values पता चलने लगे है मखाना का demand ज्यादा बढ़ने लगा है मखाना कैसा बनता है उसकी process कैसे की जाती है उसकी जानकरी हमारे चैनल के वीडियो में दी गई है आज के वीडियो में मैं आपको मखाना की उत्पाती कहां से हुई उसके बारे में बताऊंगे लेकिन अब शुरू करने से पहले हमारे चैनल से latest update पाने के लिए हमारी चैनल आसकाई गुरू को सब्सक्राइब करना ना भूले आरके बोटनी एक फील्ड है जो प्लांट रिमेंस को स्टडी करते है इस रीसर्ट स्टडी के अनुसार यूरियल फिरॉक्स के लीव्स नियोलितिक पीरियर में सबसे ज्यादा कलेक्ट किये जाने वाले वाइल्ड फूड थे यूरियल फिरॉक्स का सबसे पहरे रेकॉर्ट किया गया उपयोग 7,50,000 येर्स पुराना है। उसके पाद चाइनीज लोगों ने यूरियल फिरॉक्स प्लांट को काफी सद्यों तक उगाया है। जसकारत मखाना एंचिन टाइम में एशिया में बहुत ही पुराना फूड रहा है। चाइनीज और आयुरियल फिरॉक्स के पत्तों को ग्रो करना पड़ता है। और ये प्लांट ब्रो करने के लिए ऐसा लोकेशन चाहिए जहा क्लाइमिट होट, ड्राइ समर्स और कोल्ड विंटर्स जैसा वेदर हो। इसलिए यर 1990 से भारत के बहार शेत्र में यूरियल फिरॉक्स का कल्टिवेशन शुरू हुआ। मखाना खाने के बहुत फाइदे हैं, जिसकारण आज के वक्त में बिहार के 96,000 हेक्टर से ज्यादा जमीन पे यूरियल फिरॉक्स का कल्टिवेशन किया जाता है। मखाना के बढ़ती डिमान के कारण बिहार में ये कैश क्रॉप भी जाना जाता है। कुछ मखाना बनने के लिए बहुती बड़ी और मुश्किल प्रोसेस करनी पड़ती है। मखाना की प्रोसेस करने में कोई latest technology नहीं है, जिसकारण लोग आज भी traditional methods से मखाना seeds का प्रोसेसिंग करते हैं। तो इस विडियो में हमने देखा मखाना जिससे बनता है, यानि कि यूरियल फिरोक्स बहुती ancient times का wild food है। उसके पाद चाइना में काफी सद्यों से यूरियल फिरोक्स leaves का cultivation किया जाता है। जैसे मखाना का demand ज्यादा बढ़ने लगा, इन leaves की उत्पाती बिहार में भी होने लगी। आज के वक्त में मखाना बिहार के लिए बहुती profitable crop बन गया है। अगर मखाना के बारे में और भी कुछ जानकारी है, तो हमारे comment section में जरूर बताइए। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा, तिसे like, share और subscribe जरूर करें। और अगले वीडियो तक के लिए अलविदा दोस्तों, धन्यवाद।